Welcome to my YouTube channel. तो लास्ट वीडियो तक हम लोग ने नाइन टाइप्स देख लिया था Algebric integration की। <clears throat> तो आज टाइप 10 देखते हैं, ठीक है। तो टाइप 10 में हमारा क्या फॉर्म होगा कि अगर integration इस फॉर्म का लिखा हुआ है, x square plus a square upon x की power four plus k x square plus a square, ये लिखा हो, या फिर x square minus a, a लिखा हो, ए स्क्वायर लिखा हो, कुछ भी लिख सकते हैं, ठीक है। X की power four plus k x square plus a square ये लिखा हो, या फिर एक्स स्क्वायर लिखा हो खाली, एक्स की power four plus k x square plus a square लिखा हो, ठीक है, या फिर कुछ भी ना लिखा हो, डी एक्स अपॉन एक्स की power four plus k x square plus a square. यहाँ ए की वैल्यू जीरो भी हो सकती है, के की वैल्यू भी जीरो हो सकती है, ठीक है, ऐसा कोई इशू नहीं है, ठीक है। जब क्वेश्चन देखोगे तो खुद ब खुद समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो प्रोसीजर क्या है इसका, बहुत ध्यान से समझना है, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है इसका ये, ठीक है। प्रोसीजर क्या है, हमको क्या करना है, सबसे पहले divide by x square in numerator and denominator, दोनों दोनों में हम एक्स स्क्वायर से डिवाइड कर देंगे, ठीक है। डिवाइड करने के बाद हम नीचे क्या करेंगे, डिनोमिनेटर में परफेक्ट स्क्वायर बनाएँगे, ठीक है, ठीक है। तो परफेक्ट स्क्वायर कुछ इस तरीके से बनेगा, x माइनस ए का होल स्क्वायर या फिर x प्लस ए का होल स्क्वायर, ऐसे करके। तो ये जो साइन है प्लस रहेगा या माइनस रहेगा, ये हम डिपेंड करेंगे ऊपर की साइन पे। अगर ऊपर बीच में प्लस है तो नीचे जो परफेक्ट स्क्वायर बनाएँगे उसमें नीचे माइनस होना चाहिए, अगर बी ऊपर माइनस है तो नीचे जो परफेक्ट स्क्वायर बनाएँगे उसमें क्या होना चाहिए, प्लस होना चाहिए। एग्जाम्पल देखते हैं, वहाँ से थोड़ा सा अच्छे से क्लियर होगा। इतना ध्यान रखना, ऊपर जो दोनों बीच, दोनों के बीच में साइन होगा नीचे नेगेटिव होना चाहिए, अगर ऊपर पॉजिटिव, ऊपर नेगेटिव तो नीचे पॉजिटिव। कैसे, एग्जाम्पल देखते हैं फिर समझते हैं। Integration x square plus two upon x की power four minus three x square plus four d x. सबसे पहला काम एक्स स्क्वायर से न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में डिवाइड कर दो, ठीक है। तो यहाँ क्या हो जाएगा, one minus plus two by x square upon x square minus three plus four by x square. बोलो ये होगा। अब हम देखेंगे ऊपर नीचे जो परफेक्ट स्क्वायर बनेगा उनके बीच में, क्योंकि यहाँ पर क्या है, पॉजिटिव साइन है, और समझाऊँगा पॉजिटिव साइन हम क्यों, मैं बोला नेगेटिव लेना है, बताता हूँ। अगर ऊपर पॉजिटिव साइन है तो नीचे जो परफेक्ट स्क्वायर बनाएँगे उसके बीच में क्या होना चाहिए, नेगेटिव साइन होना चाहिए। क्या होना चाहिए, नेगेटिव साइन। तो मैं यहाँ जो परफेक्ट स्क्वायर बनाऊँगा वो कुछ इस तरीके से बनाऊँगा, One plus two by x square, यहाँ देखो परफेक्ट स्क्वायर इन्हीं के बीच में रहेगा, ये x square x minus two by x का होल स्क्वायर लिख दूँ, x minus two by x का होल स्क्वायर। जब ओपन करूँगा तो क्या आएगा, एक्स स्क्वायर आएगा plus four by x square आएगा, माइनस फोर एक एक्स्ट्रा टर्म आएगा तो माइनस फोर को प्लस फोर लिख देता हूँ और माइनस थ्री पहले से। बोलो परफेक्ट स्क्वायर बन गया, इजी है, ठीक है, ओके। तो ये हो जाएगा one plus two by x square x minus two by x का होल स्क्वायर प्लस वन, ठीक है। अब ध्यान से देखना, मैं इसको क्या करूँगा, टी पुट करूँगा, x minus two by x को टी पुट करूँगा, तो ये x का डेरिवेटिव वन, ठीक है, टू बाई एक्स का डेरिवेटिव क्या होगा, एक्स ऊपर जाएगा माइनस वन, एक्स की power minus one minus one by x square, तो कितना minus plus two by x square हो जाएगा। समझे मैंने क्यों बोला, क्योंकि हमारे डेरिवेटिव में अपोजिट साइन आएगा, इसीलिए हम यहाँ पर पॉजिटिव की जगह पॉजिटिव होता तो नीचे नेगेटिव बनाते तो नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव बन जाता है ऑलरेडी। तो फर्दर वैल्यू रखने पर हमारा क्या आएगा, यहाँ जगह इसकी जगह one minus two two one plus two by x square d x की जगह डी टी रख देंगे, ठीक है, और टी स्क्वायर प्लस वन आ जाएगा। तो ये किसका formula, d x upon x square plus one क्या होता है, वन टेन इनवर्स एक्स, तो टेन इनवर्स टी, टी की वैल्यू क्या है, two x minus two by x, तो क्या हो जाएगा tan inverse x minus two by x plus c, ठीक है। तो इसलिए हम हम लोग हमेशा ध्यान रखेंगे, ध्यान क्या रखना है इसमें कि नीचे जो परफेक्ट स्क्वायर बना रहे हो उसमें जो साइन होना चाहिए बस इस ऊपर वाले का अपोजिट होना चाहिए। अगर ऊपर पॉजिटिव है तो नीचे नेगेटिव होना चाहिए, नीचे नेगेटिव है तो सॉरी ऊपर नेगेटिव है तो नीचे पॉजिटिव होना चाहिए, तो ये ध्यान में रखना है, ठीक है। तो एक और क्वेश्चन, बढ़िया क्वेश्चन करते हैं, चलिए क्वेश्चन देखते हैं। Integration of root tan x plus root cot x. अच्छा मैं बता दूँ, जो मैंने ये फॉर्म्स बताए वो डायरेक्टली नहीं आएँगे, हमको कुछ ना कुछ सब्सटीट्यूट करने पे उस फॉर्म में आएँगे, वहाँ तक पहुँचेंगे और उस फॉर्म तक पहुँचने के बाद हम क्या करेंगे, फर्दर अपना वो जो ट्रिक्स हैं वो लगाएँगे, ठीक है। तो जैसे यहाँ पर है, तो सबसे पहला काम हमको क्या दिख रहा है यहाँ पर, हमको क्या दिख रहा है यहाँ पर, हमको रेडिकल साइन दिख रहा है, ठीक है। तो मैं इसको क्या लिखूंगा, under root tan x plus, इसको भी one upon under root tan x लिख सकता हूँ, कोई बड़ी बात नहीं है, डी एक्स, और एक को टी स्क्वायर पुट कर दो, टेन एक्स को क्या पुट कर दूँ, टी स्क्वायर पुट, क्योंकि टी स्क्वायर पुट करने से हमारा क्या होगा, रेडिकल साइन हट जाएगा। या मैंने पहले से बता रखा है कि हमको हमारा सबसे पहले ध्यान किस पे जाना चाहिए, अंडर रूट पे जाना चाहिए। तो टेन एक्स का डिफरेंशिए सॉरी डिफरेंशिएशन क्या होगा, sec x d x equals to two t d t, clear इतना। तो लिख दो यहाँ पर डी एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, two t upon sec x d t, clear है इतना। तो यहाँ टेन एक्स की जगह क्या रखा, टी स्क्वायर, तो टी हो जाएगा, प्लस वन बाई टी हो जाएगा। डी एक्स की वैल्यू कितनी है, two t upon sec x है, डी टी। क्लियर इतना, यहाँ तक क्लियर हुआ। सो यहाँ पर सेक स्क्वायर एक्स होगा, टेन एक्स का होता है सेक स्क्वायर एक्स, ठीक है, टेन एक्स का क्या होता है सेक स्क्वायर, तो यहाँ पर क्या आएगा, सेक स्क्वायर एक्स आ जाएगा, ठीक है। तो सेक स्क्वायर एक्स को मैं लिख, क्या लिख सकता हूँ, one plus tan square x, और टेन एक्स क्या है, टी स्क्वायर, तो क्या हो जाएगा वन प्लस टी की पावर फोर, तो यहाँ जाएगा टू बाहर लिख दो, टी का मल्टीप्लाई करूँगा तो यहाँ क्या आएगा, टी स्क्वायर प्लस टी का मल्टीप्लाई इसमें क्या हो जाएगा, वन अपॉन यहाँ क्या हो जाएगा, वन प्लस टी की पावर फोर। देखो क्वेश्चन बन गया वही वाला जो अभी हमने फॉर्म पढ़ा कि नीचे टी की पावर फोर होना चाहिए। तो इस क्वेश्चन में हम क्या करेंगे, सिंपली सी बात है कि हमको क्या करना है, एक्स स्क्वायर से डिवाइड करना है, मतलब टी स्क्वायर से डिवाइड करना है यहाँ पर। तो टी स्क्वायर से डिवाइड करूंगा तो क्या आएगा, टू बाहर लिखा रहने दो, तो यहाँ जाएगा one plus one by T square, one by T square plus T square D T, ये आ रहा हमारा। मैंने क्या कहा था, नीचे परफेक्ट स्क्वायर बनाओ लेकिन साइन क्या होना चाहिए, नेगेटिव होना चाहिए। तो यहां मैं t plus one by T का स्क्वायर नहीं बनाऊंगा, t minus one by T का स्क्वायर बनाऊंगा, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, two one plus one by T square upon T plus नहीं माइनस वन बाई टू, ऊपर प्लस है तो नीचे माइनस का होल स्क्वायर। तो ओपन करो T square plus one by T square minus two और आएगा तो मैं प्लस टू लिख देता हूं यहां पर, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा, t minus one by T को कुछ भी पी पुट कर लो, तो ये क्या हो जाएगा, one plus one by T square D T square to क्या हो जाएगा, डी पी हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ क्या हो जाएगा, टू डी पी अपॉन ये क्या हो जाएगा, P square plus under root two का स्क्वायर लिख लो इसको, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, टेन वाला फॉर्मूला हो गया, two one by ten one by A tan inverse x by A, tan inverse x कितना है, P, P by under root two, तो पी की वैल्यू रख दो two by root two tan inverse P की वैल्यू कितनी थी हमने, T minus one by T upon root two. अब टी की वैल्यू हमने क्या पुट की थी, अंडर रूट टेन एक्स, देखो टेन एक्स तो टी स्क्वायर पुट करो, टी क्या होगा अंडर रूट टेन एक्स, तो क्या हो जाएगा formula, under root two, two under two in two क्या हो जाएगा, under root two into under root two, तो क्या बचेगा root two. Tan inverse T minus T की वैल्यू क्या है, tan x under root minus one by under root tan x upon root two, ठीक है। यही हमारा आंसर आ जाएगा। क्लियर इतना? तो क्वेश्चन कुछ टफ नहीं होता, बस हमको करते रहना, करते जाना, करते जाना। ये प्रैक्टिस मैटर करती है। अगर हम प्रैक्टिस अच्छे से किए हैं तो क्वेश्चन हमारा बीच में अटकेगा नहीं, होता जाता होता जाता, कुछ ना कुछ हमको आइडिया मिलता जाता है, ठीक है। एक और क्वेश्चन करते हैं, integration x square upon x की power four plus x square plus one d x, ठीक है। तो यहाँ सिंपल सी बात है, हमको क्या करना है, एक्स स्क्वायर से डिवाइड करना है, सेम सेम एक्स स्क्वायर से डिवाइड करना है। तो क्या हो जाएगा यहाँ पर, one d x upon x square plus one by x square plus one, ठीक है। अब सोचोगे ऊपर तो एक्स कुछ टर्म बचा ही नहीं, तो हम प्लस माइनस वाला कैसे सोचेंगे, ठीक है। तो हम लिख सकते हैं ऊपर, मैं क्या करूंगा ऊपर ऐसे ऐसे क्वेश्चंस में क्या करना है, वन बाई टू से मल्टीप्लाई करो, टू से डिवाइड करो, ठीक है। X square plus one by x square plus one, क्योंकि हमको वन बाई एक्स स्क्वायर तो लाना ही लाना है, ऊपर वन बाई एक्स स्क्वायर नहीं हो तो क्वेश्चन सॉल्व ही नहीं होगा। तो मैं क्या लिख सकता हूँ, वन बाई टू, इसको वन प्लस वन लिख सकता हूँ, तो one plus one by x square लिख लो, plus one minus one by x square. बोलो सेम चीज है कि नहीं चीज है?
है ना सेम चीज, x square one plus one two और ये कट के जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो बात वही है, ठीक है, ये याद रखना, ऐसे करना हमको। उसके बाद क्या करेंगे हम, सेपरेट कर देंगे, वन बाई टू तो अलग बाहर निकाल दो, integration one plus one by x square upon one plus sorry x square plus one by x square plus one, ठीक है, d x minus sorry plus one minus one by x square x square plus one by x square plus one d x, ठीक है। अब क्या करूंगा मैं, यहां ऊपर प्लस है, अब बन गया वो वाला फॉर्म, ऊपर प्लस है और नीचे प्लस है, सॉरी नीचे क्या बनाएंगे, माइनस में बनाएंगे, तो नीचे का जो परफेक्ट स्क्वायर बनेगा वो कुछ ऐसा बनेगा, तो one plus one by x square क्या बनेगा नीचे, x minus one by x का whole square, x minus one by x का होल स्क्वायर। जब ओपन करूंगा x square plus one by x square क्या आएगा फिर, प्लस माइनस टू आएगा, तो माइनस टू एक्स्ट्रा टर्म आ रहा है तो प्लस टू लिख दो, प्लस वन ऑलरेडी है। इधर भी मैं क्या करूंगा, ऊपर one minus x one by x square, तो मैं नीचे किसका स्क्वायर बनाऊंगा, x plus one by x का, तो x plus one by x का होल स्क्वायर। अब इसको ओपन करूंगा तो क्या आएगा, x square plus one by x square plus two आएगा, तो प्लस टू एक एक्स्ट्रा टर्म आ रहा है तो मैं माइनस टू लिख दूंगा और प्लस वन पहले से लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, मैं इसको टी पुट करूंगा तो इसका डेरिवेटिव ऊपर प्रेजेंट है तो क्या हो जाएगा, one by one plus x square d x क्या हो जाएगा, डी टी, तो यहाँ डी टी लिख दिया मैंने, और इसको टी पुट किया टी स्क्वायर, ये two plus one three root three का स्क्वायर, ठीक है। यहाँ पर ऐसी ऐसी यहाँ पर वन बाई टू इसको टी पुट किया तो इसका डेरिवेटिव ऊपर प्रेजेंट है तो d t upon t square minus one, ठीक है। ये किसका फॉर्मूला है, d t upon x square plus a square, किसका है ये, one upon tan inverse x by a का, one upon a tan inverse one upon two a tan inverse x by a, ठीक है, one upon a tan inverse x by a, wait minute, यहाँ वन अपॉन टू ए नहीं होगा, वन अपॉन ए होगा, one upon a tan inverse x by a, ठीक है। तो वन अपॉन ए, ए कितना root three, tan inverse x कितना टी बाई रूट थ्री, ठीक है, प्लस ये किसका फॉर्मूला हो गया, d t upon t square minus one उसको मतलब x square minus a square वाला फॉर्मूला क्या होता है, one upon two l n x minus a upon x plus a, तो वन अपॉन टू पहले से, one upon two into one l n t minus one upon t plus one. अब टी की वैल्यू इस वाले में क्या है, x plus one by x, और टी की वैल्यू इस वाले में क्या है, x minus one by x. A की वैल्यू मत रख देना, इसमें अलग है इसमें अलग है, ठीक है। और ये क्वेश्चन मैंने इसलिए सॉल्व कर दी, पहले ही सॉल्व कर दिया, ऐसा नहीं है पहले मैंने सॉल्व नहीं किया, मैं वीडियो ऑन करना भूल गया था, ठीक है। तो इसलिए वो, आ, मैं ऑन करना नहीं भूला था, मतलब हाफ में वो वीडियो पॉज हो गई थी, इसलिए पहले से ही सॉल्व करना पड़ा मेरे को, ठीक है। तो इसमें क्या हो गया, फिर फर्दर इसको सॉल्व करेंगे, टी की वैल्यू रखेंगे और हमारा आंसर हो जाएगा। और इस टाइप पे मैं ज़्यादा क्वेश्चन इसलिए करा रहा हूँ क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है और इस पर प्रैक्टिस ज़्यादा जरूरी है, ठीक है। तो देखते हैं इसमें और। तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसमें हम लोग एम एन पी थ्योरम करेंगे। वो एक ऐसा थ्योरम है, मतलब थ्योरम क्या एक ट्रिक है जिससे हम लोग बहुत सारे क्वेश्चंस इजीली कर सकते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो जरूर देखना, ठीक है। Thanks for watching this video.